BHDLA 136, ठीक है, ये हमारी इसमें आज बुक रहेगी और इसका आज का हमारा क्या है, बिल्कुल लास्ट वाला चैप्टर है। क्या है, BHDLA 136 का आज हम ग्यारहवां चैप्टर करने जा रहे हैं। ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है, इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जरूर जा सकते हैं। खास तौर से इसमें 10 या 20 नंबर का क्वेश्चन आएगा। जैसे पूछ लेगा तार्किक लेखन क्या होता है या तार्किक लेखन का तात्पर्य क्या है, आप लोग तार्किक लेखन के से क्या समझते हैं, इस टाइप से क्वेश्चन जो होंगे आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तार्किक लेखन क्या होता है बताइए, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं आखिर तार्किक लेखन होता क्या है। इसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट है, तार्किक लेखन का तात्पर्य क्या होता है और दूसरा जो होता है इसमें तार्किक लेखन की प्रक्रिया। क्वेश्चन ज्यादातर अभी तक जितने बार एग्जाम हुए IGNOU में, अगर मैं बात करूं अभी तक जितनी बार IGNOU में एग्जाम हुआ ज्यादातर यही पूछा गया तार्किक लेखन क्या होता है, तार्किक लेखन की प्रक्रिया बताओ। क्वेश्चन 10 में भी आया है, 20 में आया है, दोनों में तार्किक लेखन को ही ज्यादातर डिफाइन करने की बात की, आखिर ये तार्किक लेखन होता क्या है। हम लोग अभी तार्किक लेखन को देखते हैं, आखिर तार्किक लेखन होता क्या है। 10 या 20 नंबर में क्वेश्चन आएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं आखिर तार्किक लेखन होता क्या है। यहाँ पर देखिएगा, पहला तार्किकता का तात्पर्य इस तात, तार्किकता का इस तात्पर्य से है, जब हम प्रक्रिया को प्रस्तुत करते हैं तब गुत्थी को खोलते हैं। सबसे पहले एक चीज मैं बता दूं, आखिर तार्किक लेखन होता क्या है। देखो एक चीज मैं बता दूं, तार्किक लेखन का मतलब होता कि जैसे मान लो अगर मैं कुछ लिख रहा हूं, जैसे मैंने कुछ कोई चीज लिखी है तो उसके लिए मैं एग्जाम्पल दूं, तर्क दूं कि भाई ये हाँ चीज सही है, ये गलत है, यानी अपनी कही हुई बातों को प्रमाणित करने के लिए या उसको बताऊं कि हाँ ये बात बिल्कुल सही, उसके लिए जब मैं तर्क दूं, एग्जाम्पल दूं, उदाहरण दूं या मैं कोई कोई चीज बताऊं, ये को होते हैं तार्किक लेखन। यानी ऐसा लेखन जिसमें अगर आप देखेंगे तर्क दिए गए हों, उदाहरण दिए गए हों, ठीक है, या जो बात कही गई हो उसको लेकर के कई सारे उसमें बातें बताएगी, हाँ ये बात बिल्कुल सही, आप जाकर के इसको चेक कर सकते हैं। यही होता है तार्किक लेखन। यानी जब लेखक कोई ऐसा लेख लिखता है या कोई ऐसी चीज लिखता है, ठीक है, जिसको एग्जाम्पल दे, उदाहरण दे, बताए कि हाँ ये बात बिल्कुल सही है। अगर आपने देखा दादी नानी की जो कहानियां है उसमें कोई तर्क नहीं होता है। अगर आप देखोगे जो धर्म की बातें होती है, अगर तुम सबने चाहे हिंदू धर्म चाहे इस्लाम धर्म चाहे सिख धर्म हो, अगर आपने कोई धर्म की कहानी सुनोगे तो उसमें जादुई बातें बड़ी होती है कि फलाना बाबा आया था, ऐसा कर दिया, जादू मार दिया, फलाना बच्चा ठीक हो गया, फलाना लकड़हारा था जाकर के लकड़ी काट रहा था, ऐसा आशीर्वाद मिल गया, काम हो गया। इन कहानियों में कोई तर्क नहीं है। अगर आप देखेंगे इनमें कोई तर्क नहीं है, इसमें सिर्फ बातें बातें हैं और कहानियां चलती, इनमें कोई तर्क वितर्क नहीं होता है, ठीक है।
ऐसी चीजें कब होती थी? पहले के समय में जो चीजें लिखी जाती थी उनमें कोई तर्क नहीं होता था, यानी उसमें वो सही है या गलत है कोई क्वेश्चन नहीं हो सकता, ना बताई जाती है सच है गलत है, कोई तर्क नहीं, सिर्फ कहानियां स्टोरीज चलती थी, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, जैसे जैसे समय बदला और विज्ञान का समय आया, किसका, जैसे जैसे टाइम चेंज हुआ, समय बदला, वैसे वैसे तर्क आने लगे, तार्किक लेखन किया जाने लगा। देखिएगा, तर्क एक ऐसी रचना प्रक्रिया है जिसकी आवश्यकता हमें किसी बात को स्पष्ट करने करें कि तर्क एक ऐसी प्रक्रिया, जैसे मान लो मैंने कोई रचना की है, मैंने कुछ लिखा है, तो उस बात को स्पष्ट करने के लिए यानी क्लियर करने के लिए मैं क्या दूंगा, तर्क दूंगा कि हाँ भाई ये बात बिल्कुल सही है जो मैं कह रहा हूं। यही है तार्किक लेखन। यानी अगर आपने कोई चीज लिखी है या कोई चीज कही है तो चीज बिल्कुल सही। जैसे मान लो अगर पुलिस वाले, मान लीजिए पुलिस वाले किसी की एफ आई आर लिखते हैं तो भाई न्यायालय में जाकर के बताना पड़ता, सबूत देना पड़ता है कि ना कि फलाने आदमी ने मर्डर किया है, ये सारे एविडेंस हैं, सारे सबूत हैं, सारे प्रमाण हैं। यानी आप क्या दे रहे हैं, उदाहरण दे रहे हैं, एग्जाम्पल दे रहे हैं, तर्क दे रहे हैं। यही क्या होता है, तार्किक लेखन। यानी जैसे मैं कोई बात बोलता हूं उस बात को सच साबित करने के लिए मैं कई सारे तर्क दूं, एग्जाम्पल दूं, उदाहरण दूं, ये क्या होगा, तर्क दे रहा हूं। तो कह रहे हैं कि अगर कोई रचना है उसकी, उसको क्लियर करने के लिए हमें तर्क देने की आवश्यकता होती है। इस स्पष्टीकरण के संदर्भ में हम प्रक्रिया की व्याख्या करते हैं। जैसे मान लो अगर कोई, मैंने कोई बात बोली है तो उसको सही साबित करने के लिए मैं उसकी व्याख्या करूं, तर्क दूं। देखिएगा, तार्किक लेखन का प्राथमिक उद्देश्य मात्र तार्किक लेखन का मतलब ये नहीं कि वर्णन कर देना, विवरण दे देना, समझाना नहीं है, बल्कि तार्किक लेखन नहीं था कि आपने एग्जाम्पल, आपने विवरण कर दिया, आपने स्टोरी को बता दिया, आपने ठीक एक्सप्लेन कर दिया, इसका मतलब ये नहीं होता है, ये समझना ये नहीं है, अपितु उन तथ्यों, विचारों और विश्वासों को क्यों, कैसे के माध्यम से समझाना। जैसे आप कोई बात बोलो ऐसी हुई थी, ऐसा हुआ होगा, क्यों, कैसे, इस प्रकार के जो सवाल हैं उसको भी आपको समझाना पड़ेगा। तार्किक हमें एक ठोस आधार देती है अपनी बात को वैज्ञानिक ढंग से प्रस्तुत करने के लिए। यानी अगर हम अब कोई बात कहते हैं और उसको, उस बात को सही बताने के लिए, क्लियर, क्लियर करने के लिए, स्पष्ट करने के लिए अगर हम वैज्ञानिक तरीका यूज करते हैं, वह तार्किक लेखन की श्रेणी में आता है। कि अगर मान लीजिए लेखक ने कोई लेख लिखा है, कोई स्टोरी लिखी है, कोई कहानी लिखी है, या आपने कुछ लिखा है, या आपने कुछ बोला है, उस बात को बताने के लिए वो चीज आपने जो कही है, लिखी है, उसके लिए आप क्या देंगे, उसको सही साबित करने के लिए, क्लियर करने के लिए, ये ऐसा हुआ था, क्यों हुआ था, कारण क्या था, रीजन क्या था, ये सारी बातें अगर आप बताते हैं तो इसका मतलब क्या होगा, ये तार्किक लेखन है। ठीक है, तर्क वितर्क दिए जाते हैं, ठीक है, उसमें तर्क होता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण होता है, वही तार्किक लेखन है। जिसमें तर्क वितर्क हो, वैज्ञानिक दृष्टिकोण हो, वही तार्किक लेखन होता। मैंने वही बताना, जितनी धार्मिक कहानियां पहले तो नानी दादी की जो कहानियां उनमें कोई तर्क नहीं है, जो कहानियां होती उनमें ज्यादातर कहानी भावनात्मक पे चलती हैं, भावनात्मक कहानियों में कोई तर्क नहीं है।
तो वही तार्किक का मतलब होता है जिसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, या कोई घटना क्यों घटी है, उसका रीजन क्या था, उसका कारण क्या था, इस बातों का जब बताया जाने लगे यही तार्किक लेखन हो जाता है। सबसे पहले देखिएगा क्या है तार्किक लेखन का तात्पर्य क्या है। देखिएगा, मध्य युग में और आधुनिक युग में बीच इस अंतर को तार्किकता के माध्यम से समझ सकते थे। भाई तार्किकता कब आई? अगर मैं बताऊं, जो मध्य युग था ना, मध्य युग में क्या होता था, पुराने समय में क्या होता था, कोई तर्क नहीं होता था। अगर हम बात करें पहले के जमाने में, पहले के समय में क्या था, कोई तर्क नहीं होता था। अगर जो धार-, धर्म में बोल दिया गया है, किसी बड़े बुजुर्ग ने बोल दिया है, सब उसको सही मान लेते थे, कोई क्वेश्चन नहीं करता था। लेकिन क्या हुआ, जब मध्यकाल आया, क्या हुआ, जब मध्यकाल आया और पूरे यूरोप में जब ज्ञानोदय का दौर आता है या पुनर्जागरण का दौर आता, उस समय क्या होता है कि ज्ञान और विज्ञान की जब शताब्दी आती है तब वहां पर तर्क आता है। देखिएगा, मध्य युग में मनुष्य में तार्किक बोध का विकास हुआ, उस तरह से नहीं जिस तरह से आधुनिक काल में हुआ। जैसे जैसे मनुष्य में तार्किक बोध का विकास हुआ, वैसे वैसे तार्किक लेखन लिखने की जो प्रक्रिया है वह धीरे धीरे कह सकते हैं आगे बढ़ी। एक एग्जाम्पल मैं आपको सुनाता हूं, आप उससे पूरी तरीके से सहमत होंगे। देखिएगा, एग्जाम्पल देखिएगा। उदाहरण के लिए रामचरित मानस की रचना मध्यकाल में हुई है। भाई रामचरित जो रामायण है, रामचरित मीन्स रामायण की बात करें, रामचरित मानस की जो रचना यानी रामायण की जो है, रामचरित मानस में एक पात्र हनुमान समुद्र लांघ करके लंका पहुंच जाते हैं। आज इसका कोई लेखक इस प्रकार की घटना को नहीं लिखेगा। देखो एक चीज बताऊं, जैसे आप सबने रामायण सुनेंगे तो रामायण में आपने देखा कि हनुमान जी लंका यानी 100 योजन समुद्र है, इतना समुद्र है, उसको पार करके कहाँ पहुंच गए थे, लंका पहुंच गए थे। अरे भैया कैसे पहुंच गए थे, क्यों पहुंच गए थे, इसका कोई प्रमाण नहीं, इसका कोई एविडेंस नहीं। कह रहे हैं कि आज के समय में कोई ऐसा लिख नहीं सकता है क्योंकि आप पर सवाल उठ जाएंगे ना। तो कह रहे हैं इस घटना में विश्वसनीयता और प्रामाणिकता नहीं है। कह रहे हैं कि मध्यकाल में एक रचना है रामायण, जिसमें एक एग्जाम्पल आता है कि हनुमान जी समुद्र को लांघ गए थे, तो इस घटना में कोई विश्वास लोग नहीं करेंगे या इसमें ये प्रमाणिक नहीं है, इसमें कोई एविडेंस या सबूत नहीं है। हमारी तर्क की कसौटी पर यह उचित प्रतीत नहीं होता है। मध्यकाल में मिथ, मिथ्य बोध का अधिक, मध्यकाल जाता वहां तब मिथ बहुत, मिथ मतलब मिथ्य मतलब झूठ बहुत ज्यादा चलता था, ठीक है। देखो रामायण में जितनी घटनाएं हैं या जितनी भी धार्मिक घटनाएं हैं उनमें कोई तर्क नहीं है, उनमें कोई वैज्ञानिकता नहीं है। हनुमान जी समुद्र लाग गए थे या धनुष मार करके समुद्र सूख गया था, इसका कोई तर्क नहीं। ये ऐसी पहली रचनाएं की जाती थी, ऐसा पहले लिखा जाता था तो कोई सवाल खड़े नहीं करता था। लेकिन आज के समय में जो चीजें लिखी जा रही हैं उसमें क्या हो रहा है, उसमें तर्क और वितर्क को लिखना बहुत जरूरी है।
अगर आप तर्क नहीं देंगे तो उसको कोई नहीं मानेगा। तो तार्किक लेखन का मतलब यही है, जब आप किसी चीज को लिखते हैं उस चीज को बताने के लिए एग्जाम्पल दें, तर्क दें, ये कैसे सही है, यानी उसमें देखो अगर एक बात, अगर मैं कोई बात बोलता हूं और साथ में मैं सबूत भी देता हूं कि हाँ ऐसा हुआ था, तो लोगों में इसका क्या रहेगा, विश्वास जगेगा, लोग मेरी बात को मानेंगे। कहने का मतलब है ना, तार्किक, तार्किक लेखन से क्या होता है, लोग उसको मानते हैं ना भाई। देखिएगा आधुनिक युग में, आधुनिक युग की शुरुआत में यूरोप में पुनर्जागरण से माना जाता है। ज्ञान विज्ञान के विकास और भौगोलिक खोजों ने यथार्थ की नई दृष्टि से उसके चिंतन के नए तरीकों को जन्म दिया। करें देखो वही बात बता रहा हूं, जब देखो जो पूरा यूरोप है ना, पहले वहां पर क्या था, ईसाई का बहुत ज्यादा बोलबाला था या चर्चों का। यूरोप भी अंधकार की शताब्दी में रहा है। अगर मैं बात करूं बारहवीं शताब्दी से पहले, अगर मैं बताऊं ना बारहवीं शताब्दी से पहले तो यूरोप में अगर आप देखो, खास तौर से पूरे यूरोप में देखोगे तो वहां पर धर्म का बहुत ज्यादा बोलबाला था। ईसाई जो पादरी बोलते थे सब लोग वही मानते थे और बोलते थे जो मनुष्य है वो अंतिम सत्य को नहीं जान सकता है या ब्रह्मांड की सच्चाइयों को व्यक्ति नहीं जान सकता है। और आगे चलकर वहां जब पुनर्जागरण का दौर आता है, जैसे आप देखोगे बहुत सारे वहां पर थिंकर आते हैं, ठीक है, रूसो हैं या बहुत सारे थिंकर आते हैं, जैसे रूसो, ये सारे लोग आकर के बताते हैं कि विज्ञान और साइंस बहुत आगे हैं। तो यूरोप में जो होता है ज्ञान और विज्ञान की जो शताब्दी आती है, उसने इस प्रकार के तथ्यों के तर्कों को एक प्रकार से क्या दिया, जन्म दिया, ठीक है। लोग जीवन के हर पहलू को और तार, तार्किक चिंतन करने लगे। यह विश्वास किया गया कि मनुष्य अनिवार्यता तार्किक प्राणी है। आधुनिकता का विकास इसी तर्क से संभव हुआ। पहले तर्क वितर्क नहीं होता था। धर्म में कौन सा तर्क है, रिलीजन में तो कोई तर्क तो होता नहीं है, उसमें सिर्फ कहानियां है, जादुई कहानियां, जादुई कहानी में कोई तर्क होता नहीं है। तो कह रहे हैं भैया पहले पूरे यूरोप में भी इसी प्रकार का धर्म का बोलबाला था, ठीक है, और वहां पर कोई तर्क वितर्क तो होता नहीं था, ठीक है। लेकिन मध्यकाल जब आता है तो वहां पर जब यूरोप में पुनर्जागरण का दौर आता है तब वहां पर तर्क आता है। वहां पर कह सकते हैं कि तार्किक पता लोगों को लगा कि जो मनुष्य है एक तार्किक प्राणी है। जब हम अपने को आधुनिक कहते हैं तो इसका अर्थ है कि यह भी ज्ञात होता कि हमें किसी चीज की प्रक्रिया को देखते हैं। तो आधुनिक युग में क्या रहा, तर्क ज्यादा आया। पहले मैंने बताना जो रामायण की कहानी है, रामायण की आप पूरी कहानी को उठा करके देख लेना, या और भी कोई कहानी जो धार्मिक कहानी है उसमें उठा करके देख लेना, उनमें कोई भी तर्क नहीं है, उनमें कोई भी एग्जाम्पल्स नहीं है। वो घटना क्यों घटी, कैसे घटी, उसमें सिर्फ चमत्कारिक घटनाएं, चमत्कारिक कहानियां हैं, उनमें कोई तर्क नहीं है। तो तर्क का मतलब है कि तार्किक लेखन आता है ऐसा लेखन जैसे कोई कहानी लिखी गई हो, कोई स्टोरी लिखी गई हो या कुछ लिखा गया हो, तो उसमें एग्जाम्पल तर्क दिया जाए कि हाँ भाई फलानी चीज ऐसे हुई थी, देखिएगा, तार्किक लेखन का तात्पर्य तर्क की कसौटी बना के लिखा। तार्किक लेखन का मतलब क्या होता है कि आप जो लिख रहे हैं उसको तर्क भी दे, ठीक है, ये हाँ ऐसा हुआ था। जो कुछ हम लिखें उसे कार्य संबंध, जैसे मान लो अगर कोई मैं चीज लिखा हूं तो उसका संबंध क्यों है, जैसे मैंने लिखा कि फलानी घटना घटी थी, तो भैया वो घटना क्यों घटी, उसका कारण क्या था, उसका रीजन क्या था, या भी अगर मैं बताता हूं, यही तार्किक लेखन माना जाएगा। ठीक है, देखेगा यहाँ तार्किक लेखन और सृजनात्मक लेखन में थोड़ा अंतर होगा। देखो अब एक होता है सृजनात्मक लेखन, दूसरा होता है तार्किक लेखन। अगर हम बात करें जो सृजनात्मक लेखन होता है उसमें जो चीजें लिखी जाती हैं उसमें कार्य संबंध अनिवार्यता श्रृंखला होती है, नहीं भी होती है। जैसे आप देखोगे ना, कोई कहानी हो, कविता हो, उपन्यास हो, ये जो कहानियां होती है इनमें तार्किक तार्किकता कम होती है। अगर तुम कोई कहानी सुनोगे, कोई कविता सुनोगे, उपन्यास, जैसे प्रेमचंद की बहुत सारी कहानियां हैं, इनमें तर्क बहुत कम है। अगर आप देखेंगे तर्क बहुत कम है, ठीक है, अगर आप देखोगे तो कहने का मतलब जो सृजनात्मक लेखन होता है उसमें तार्किकता नहीं होती है। जो कहानी है, कविता है, उपन्यास है, इनमें तर्क कम होता है, ठीक है। इसलिए किसी रचना वृत्त का आकार उसके तार्किक प्रक्रिया में नहीं गढ़ा। यही अगर कोई रचना कीजिए, कविता कहानी लिखे, उसमें तर्क कम होता है, वह रचना प्रक्रिया में रचा जाता है जहां मानवीय अनुभव और संवेदना का रास्ता खुलते हैं। देखो जो रचनाएं होती, जो कहानियां होती, उपन्यास होते हैं, इनमें मानवीय संवेदना होती है, यानी इसमें संवेदनाओं पर लिखे जाते हैं, भावों पर लिखे जाते हैं, विचारों पर लिखे जाते हैं, इमोशंस पर लिखी जाती कविता कहानी। इसमें तर्क वितर्क नहीं होता, इमोशन चलते हैं बस खाली कहानियों वहानियों में, ठीक है। तार्किक लेखन का मतलब होता है जिसमें तर्क दिया जाए। जैसे मैं एक, मैंने एक एग्जांपल बताया, जैसे मान लो भाई पुलिस ने किसी की रिपोर्ट लिखी, एफआईआर लिखी गई है कि फलाने के यहाँ पर किसी ने मर्डर कर दिया, तो लिख तो दिया है, लेकिन इसको जब कोर्ट में जाओगे ना तो आपको तर्क देना पड़ेगा, आपको सबूत देना पड़ेगा कि हाँ भैया इसने सच में मारा है। तो क्या तर्क दे रहे हैं ना, तो एग्जाम्पल, तो तार्किक लेखन वही हो जाता कि जब आप तर्क दें, ठीक है, उसको सही और बिल्कुल क्लियरिटी के साथ बताएं घटना क्यों हुई, कैसे हुई, कारण क्या था, रीजन क्या था। जब आप किसी चीज को कहें या किसी चीज को लिखें, ये क्यों हुआ था, किस लिए हुआ था, किस कारण से हुआ था, इस प्रकार की बातों को अगर लेखक क्लियर करने लग जाए, बताने लग जाए, तो यह लेखन जो होगा वह तार्किक लेखन की श्रेणी में आ जाता है। देखिएगा, यदि हम कहते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में गरीब, ध्यान सुनना, यदि हम कहते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र में गरीबी है, उसका अध्ययन यदि अर्थशास्त्र के तर्क के अनुसार करें तो हम कहेंगे ग्रामीण जनता की क्रय शक्ति, यानी जो भाई अगर मैं कहता हूं कि गांव में गरीबी है और मैं इकोनॉमी के अकॉर्डिंग अर्थशास्त्र के अनुसार अगर मैं कहता हूं कि गांव के लोग जो हैं वह खरीदी कम करते हैं, यानी जनता की क्रय शक्ति कम है, अत्यंत कम है, ग्रामीण क्षेत्रों में बाजार नहीं है, आदि आदि है। अगर मैं कहता हूं कि गांव में गरीबी, जैसे मैंने बोला कि गांव में बहुत गरीबी है, तो मैं गरीबी के रीजन भी बताऊं, गांव में गरीबी क्यों है, क्योंकि जो जनता है, जनता की क्रय शक्ति कम है, जनता खरीद कम करती है, गांव में बाजार नहीं है। तो इसका मतलब मैंने क्या किया, बताया रीजन की गरीबी का कारण क्या है, और किसके अनुसार बताया मैंने, अर्थशास्त्र के अनुसार बताया है। अगर मैं कहता हूं कि ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण क्षेत्र में गरीबी है। अगर मैं समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी के अकॉर्डिंग बताता हूँ, ग्रामीण जनता की गरीबी का अध्ययन करेंगे तो गरीबी के प्रभाव, जैसे गाँव में क्या है, चोरी डकैती है, दुष्कर्म बढ़ गए हैं, ठीक है, आदि को अध्ययन करेंगे। यानी गाँव में अगर गरीबी है, अगर हम समाज शास्त्र के अकॉर्डिंग करेंगे तो गाँव में क्या है, चोरी डकैती है या दुष्कर्म बढ़ गए हैं, गरीबी एक इसका एक कारण है। गरीबी का कारण मानवीय रिश्तों में कितनी दरारें आ गई, यानी गरीबी का कारण क्या है, मानवीय जो रिश्ते हैं भाई, अगर गरीब आदमी से कोई संबंध भी बनाना नहीं चाहता ना, गरीब का तो कोई नात रिश्तेदार तो होता नहीं, तो दरार तो आ ही जाती रिश्तों में। बिंदु को इशारा करेंगे। साहित्य में अगर हम गरीबी को लिखेंगे तो उसमें हम कैसे भाव को लिखेंगे, छूने वाला भाव होगा, वह अत्यंत स्पर्शी होगा, कुछ उसी प्रकार से होगा जिसमें गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस में केवट की गरीबी, केवट कौन था जो भगवान राम को ना वो पार करवाया था, नदी पार करवाया था ना उसको, जब सीता जी ने उनको अंगूठी दी थी, केवट की गरीबी का वर्णन किया गया है। इस प्रकार हम देखते हैं कि विधाओं के अनुसार तर्क भी बदल जाते हैं। देखो अगर अर्थशास्त्र में अगर आप तर्क देंगे तो अलग तर्क होगा, समाजशास्त्र में तर्क देंगे तो अलग तर्क होगा, या साहित्य में अगर आप तर्क देंगे तो बिल्कुल अलग तर्क होगा। तो कहने का मतलब है कि अगर हम कहते हैं कि गरीबी है तो हम उसका तर्क भी देंगे कि गरीबी क्यों है। तो तार्किक लेखन यही होता है कि अगर हम कोई बात को कहते हैं तो उस बात सही है, उसका कारण क्या, उसका रीजन क्या है, इन बातों को भी अगर हम बताते हैं, इन बातों को भी अगर हम क्लियर करते हैं और इन बातों को बताते हैं, इसका मतलब क्या हो, तार्किक लेखन होगा। और तार्किक लेखन विषय के अकॉर्डिंग बदल जाता है। अर्थशास्त्र में हम गरीबी को कह रहे हैं कि भाई गाँव के लोग खरीद नहीं पा रहे हैं, गाँव में बाजार नहीं, इसलिए गरीबी है। और समाजशास्त्र के अकॉर्डिंग करें कि गरीबी क्यों है, तो कह रहे हैं कि समाज में चोरी डकैती है, दुष्कर्म बढ़ गए हैं और समाज में गरीबी के कारण लोग में दरार आ गई, इसको हमने बताया कि गरीबी का कारण क्या है। उसी प्रकार से अगर साहित्य में देखोगे तो गोस्वामी तुलसीदास जी केवट की गरीबी का अलग कारण बताते हैं कि उसने भगवान का भजन नहीं किया, इस प्रकार से गरीबी का कारण है। तो अलग अलग जो विषय होते हैं, जो विधाएँ होती हैं, उनमें जो तर्क होता है वह भी बिल्कुल बदल जाता है। तो तार्किक लेखन क्या है कि कहने का मतलब कह सकते हैं तार्किक लेखन वह लेखन होता है जिसमें हम कुछ लिखते हैं और लिखने के साथ साथ उसमें तर्क देते हैं, उसमें एग्जाम्पल देते हैं, उसमें उदाहरण देते हैं और हमें उसको स्पष्ट करने की बात करते हैं, यही तार्किक लेखन होता है। ऐसा लेखन जिसमें कोई कोई सिर्फ कहानियाँ लिखी हो, कोई तर्क वितर्क ना हो, वो तार्किक लेखन नहीं होता है। तो तार्किक लेखन यानी जिनमें हम तर्कों की बात करें, एग्जाम्पल्स की बात करें, उदाहरण की बात करें, यानी जो मैंने चीज बताई क्यों हुई थी, कैसे हुई थी, कारण क्या था, रीजन क्या था, क्यों घटना घटी। जैसे मान लीजिए तुम सबने देखा होगा न्यूज़पेपर में बहुत सारी वो आती हैं, देखा होगा ना न्यूज़पेपर में बहुत सारी आ, न्यूज आती है, तो उसमें बताता ना ये घटना क्यों घटी, इसका कारण क्या था, इसका रीजन क्या है, ये सारा तार्किक लेखन है ना।
अखबार में तुम सब खबर पढ़ते हो डेली ना, तो उसमें बताता है कि ऐसा घट गया था, क्या कारण क्या था, रीजन क्या था, उसमें हर चीज को बताता ना। तो ये सारा तार्किक लेखन की श्रेणी में था। पहले कोई तार्किक लेखन वखन नहीं होता था भाई, धर्म में कोई तर्क वर्क नहीं होता है, पहली बात आप सबको पता होगी ना। उसमें सिर्फ चमत्कारी कहानियां होती, तर्क वितर्क उसमें नहीं किया जाता है, ठीक है। अगला देखिएगा तार्किक लेखन की प्रक्रिया। यही अगर हमें तार्किक लेखन करना है तो कैसे करेंगे, देखिएगा तार्किक लेखन की प्रक्रिया में विषय वस्तु का चुनाव बड़ा। देखो अगर आपको तार्किक लेखन करना है तो उसका किस विषय पर आप करेंगे तार्किक लेखन, सबसे पहले विषय का चुनाव बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है कि तार्किक लेखन करते समय हमें विषय का चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी हमें किस विषय पर लिखना है वो सबसे पहले उसका चुनाव करें। विषय वस्तु का अनुरूप ही तर्क होगा, जिसे आपने किसी विषय पर लिखना चाहते हैं तो विषय बड़ा इंपॉर्टेंट है। तार्किक लेखन करते समय सबसे पहले विषय चुने और विषय के अकॉर्डिंग ही आप उसका तर्क देंगे। उदाहरण के लिए अब एग्जाम्पल देखना, उदाहरण के लिए हमें इतिहास के किसी विषय वस्तु को लिखना होगा तो स्वयं इतिहास की विधाओं को तर्क देना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए अगर मैंने कोई इतिहास की घटना को लिख रहा हूँ, हिस्ट्री लिख रहा हूँ, तो उसमें अगर मैं तर्क दूंगा तो ऐतिहासिक ही तर्क दूंगा ना। यदि हमें इतिहास की इतिहास को लिख रहे हैं तो उनमें हम जैसे पुराने ग्रंथों से, सिक्कों से, अभिलेखों से, स्रोतों से, यात्रियों के कथनों के अनुसार खोजना पड़ेगा ना। जैसे मान लो कि आप तार्किक लेखन करने जा रहे हैं और आपने कोई ऐतिहासिक घटना ली, इतिहास की कोई पुरानी घटना ली है, तो आप उसमें तार्किक लेखन कैसे करेंगे? बहुत सारा जो पुराना इतिहासकार है उनका एग्जाम्पल ले लो, उस समय के जो अभिलेख हैं, जो उस समय सिक्के मिले हैं, या उस समय के जो ग्रंथ हैं, उस समय के जो अभिलेख हैं, स्रोत हैं, सिक्के हैं, उस समय के जो मृदभांड यानी मिट्टी के बर्तन हैं, उसका एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। तभी तो भाई तार्किक लेखन करोगे। सबसे पहले विषय चुनो और फिर उस विषय के अनुसार आप उससे तर्क वितर्क करना पड़ेगा। अगर किसी व्यक्ति ने ऐतिहासिक घटना पर लेख लिखा है तो उस पर तर्क आपको कैसे देना पड़ेगा? इतिहास के अनुसार आपको तर्क देना पड़ेगा। अगर मैं कहता हूं कि भारत में आ, सिकंदर आया था या सिकंदर की घटना को हम लिखते हैं तो उसमें हमें जो तर्क देना पड़ेगा वह इतिहास के अनुसार तर्क देना पड़ेगा। यानी सबसे पहले तार्किक लेखन करते करने से पहले हम विषय को चुने और फिर उस विषय के अनुसार हमें तर्क देना पड़ेगा। अगर हम मान लीजिए अगर हम आर्थिक चीजों को चुनते हैं तो अर्थ आर्थिक यानी इकोनॉमी के अकॉर्डिंग आपको तर्क देना पड़ेगा चीजों को बताने के लिए, तर्क वितर्क करने के लिए। इसी प्रकार यदि हम साहित्य के साहित्य के इतिहास पर लिख रहे हैं तो हमें यह दिखाना होगा कि जनता की किन प्रवृत्तियों के परिवर्तन से हमारे साहित्य का स्वरूप बदला। यानी तार्किक लेखन करते समय सबसे पहले विषय का चुनाव करें और अगर आपका विषय जैसा है उसी प्रकार का आपको तर्क भी देना पड़ेगा, सेम तर्क। विषय वस्तु का चुनाव होने के बाद उस विषय में क्या क्या लिखना है इसका एक मानसिक ढांचा लिखना पड़ेगा। लिखित ढांचा हमारे जोहन में बन, बन जाएगा। उसके बाद अपनी बातों को पुष्ट करने के लिए तार्किक, जैसे मान लो भैया मुझे तार्किक लेखन करना है, सबसे पहले मैंने एक टॉपिक लिया, मैंने एक टॉपिक ले लिया, मेरा सेलेक्ट हो गया विषय, मैंने टॉपिक ले लिया है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ठीक है, मैंने ले लिया। अब मैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को मुझे कैसे लिखना है मेरे माइंड में आ गया। अब मैं उस उसमें जो चीजें बताऊंगा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अगर मैं कहानी लिख रहा हूं तो उसका एग्जाम्पल भी देना पड़ेगा ना, तो तर्क कैसे कैसे देना पड़ेगा। फिर इतिहास से मैं तर्कों को उठाऊंगा और फिर जब मैंने लिखा इतिहास से मैं एग्जाम्पल बताऊंगा, उदाहरण दूंगा, उसमें कोई इतिहासकार होगा उसका एग्जाम्पल लूंगा, उस समय के जो ग्रंथ हैं या उस समय के जो सिक्के हैं अभिलेख हैं उससे जो कुछ मिला है, इस प्रकार की चीजें हुई। ये हमारा क्या हो जाएगा, तार्किक लेखन हो जाएगा। यानी सबसे पहले विषय लो, टॉपिक सेलेक्ट करो, फिर उस टॉपिक के अकॉर्डिंग आपको तर्क देना पड़ेगा। ये क्या होगा, तार्किक लेखन हो। यानी तार्किक लेखन में सबसे पहले विषय का चुनाव करें और विषय जैसा है उसी विषय के अनुसार आपको क्या देना पड़ेगा, तर्क भी देना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा, तार्किक लेखन की प्रक्रिया में सबसे ज्यादा है कार्य कार्यकरण संबंध। यानी अगर आप कोई चीज बताते हैं उसका कारण क्या है, जिसे मैंने बोला कि फलाना काम हुआ था तो काम होने का कारण क्या है, ये भी आपको क्लियर करना पड़ेगा। तार्किक लेखन में क्या करते हैं, कार्य कारण संबंध होता है तार्किक लेखन की प्रक्रिया में, यानी प्रक्रिया की आपको व्याख्या करनी पड़ेगी। तार्किक लेखन प्रक्रिया में होता है, देखो तार्किक लेखन प्रक्रिया में होता है, इस प्रक्रिया की व्याख्या करना आवश्यक है। प्रक्रिया के माध्यम से उन संबंधों को समझ सकेंगे जिसके कारण कार्य हुआ है, विकसित कर सकते हैं। उदाहरण के लिए इस माध्यम से हमें समझने के, देखो कह रहे हैं कि अगर मान लिए मैं तार्किक लेखन कर रहा हूं, उसमें मैंने किसी घटना को बताया तो घटना का होने का कारण क्या है, इसको भी अगर मैं बताता हूं तो लोग उसको अच्छी तरीके समझ पाएंगे। यह भी एक प्रकार का तार्किक लेखन होगा। जैसे मैंने लिखा कि मैं एक राजनीतिक घटना लिख रहा हूं, मैंने क्या लिखा भाई, मैंने एक राजनीतिक घटना ले लिया, मैंने क्या लिया, एक राजनीतिक घटना मेरी है और मैं एक राजनीतिक घटना पर लिख रहा हूं। तो मैंने राजनीतिक घटना पर मैंने लिखा, मैंने लिख दिया उन्नीस सौ पिचहत्तर में इमरजेंसी क्यों लगी, क्या घटना ले लिया, उन्नीस सौ पिचहत्तर में भारत में आपातकाल इमरजेंसी क्यों लगी, मैंने घटना ले ली। तो मैं बताऊंगा कि उसका कारण क्या था, बताऊंगा ना कि भाई सरकार का, इंदिरा गांधी की सरकार के किस कारण से उसने इमरजेंसी लगाई, क्या कारण था। तो अगर मैं उसका एग्जाम्पल दे रहा हूं तो क्या हो जाएगा, एक कारण संबंध हो जाएगा। यानी आप कोई भी घटना लिख रहे हैं या कुछ भी लिख रहे हैं, उसका अगर आप कारण देते हैं, ये तार्किक लेखन की श्रेणी में आएगा। यानी आप उसका क्या देंगे, कारण भी बताएंगे। अगर मैं लिखता हूं कि भारत में, या भारत में देख कोई भी घटना लिखता हूं, ठीक है, भारत में भारत अंग्रेजों का गुलाम हो गया, ठीक है, मैंने लिख दिया भारत अंग्रेजों का गुलाम क्यों हुआ, उसका मैं कारण बताऊंगा, रीजन क्यों था, हम लोग गुलाम क्यों हो गए, या भारत किसी भी युद्ध में भारत को अगर हार का सामना करना पड़ा, जैसे मान लिया हमने एक ऐतिहासिक घटना ले ली, ठीक है, हमने कौन सी घटना ले ली, मान लीजिए हमने घटना ले ली पानीपत की दूसरी लड़ाई। क्या ले ली? पानीपत की दूसरी लड़ाई में हेमू, ठीक है, हेमचंद्र विक्रमादित्य जो है उनकी हार क्यों हुई, उसका मैं हम लोग रीजन बताएँगे ना कि भाई पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर से हेमचंद्र यानी हेमू क्यों हार गया। इसको बताने के लिए अगर मैं हम लोग कारण बताते, इसका कारण क्यों, हार का कारण क्या, हार का रीजन क्या है, अगर बताते हैं तो यह तार्किक लेखन की श्रेणी में आएगा। हेमू का हार का रीजन क्या था, हेमू का हार का कारण क्या था, इन चीजों बताएँगे। जैसे मान लो हमने पानीपत की पहली लड़ाई ले ली है, ठीक है, उसमें लोदी वंश क्यों हार गया, ठीक है, तो हम बताएँगे कि बाबर उसमें तोपों का यूज कर रहा था, एक कारण था कि हार का कारण है। तो क्या होगा कि अगर आप कोई तार्किक लेखन करते हैं तो तार्किक लेखन करते समय आपको कारण बता रहे हैं, तो आपका क्या होगा, यहाँ कारण यानी कार्य कारण संबंध आपको बताना पड़ेगा। ये भी तार्किक लेखन की श्रेणी में था। आप किसी घटना को लिख दो और उसमें बता दो कि इसमें तर्क दिया गया है। इस प्रकार से आप उदाहरण भी लिख सकते हैं। उदाहरण देकर के बताओगे तो आपको एग्जाम में ज्यादा मार्क्स मिलेगा। देखोगा तार्किक लेखन करते समय अगर मैंने कोई कथन बोला है, जैसे मैंने बोला कि फलानी चीज ऐसी थी, तो उसके समर्थन में कोई तर्क देना पड़ेगा कि हाँ भाई उसका समर्थन करना पड़ेगा, उसके समर्थन में बताना पड़ेगा कि फलाने भी ऐसे कहते थे, वो भी, यानी समर्थन में, यानी अपने कथन के समर्थन में तर्क देना भी तार्किक लेखन होता है। देखिएगा, जब हम लेखन की प्रक्रिया, जब जब हम लेखन में सक्रिय होते हैं तो कोई ना कोई हमारा उद्देश्य होता है। हमें अपने उद्देश्यों को साबित करने के लिए एक तर्क की आवश्यकता है। जैसे मान लो मैंने कोई बात बोली है या मैंने कोई बात कही है, तो उस बात को साबित करने के लिए हमें कोई तर्क देना पड़ेगा, या हम कोई कथन लिखते हैं तो उसके संदर्भ में तर्क से प्रमाणित कर सकते हैं। हमें अपनी बात को जब तर्क के साक्ष्य प्रमाणित करते हैं तो जैसे मान लो अगर मैंने कोई बात बोली है, जैसे कोई कह रहा है कि मेरे घर में चोरी हो गई है, भाई चोरी हो गई है तो उसको आपको तर्क देना पड़ेगा ना, बता रो बता साबित कर दिया। इसका क्या होगा, लोगों में प्रण, यानी आप, मैंने कोई बात कही है, आपने तुमने कोई बात बोली है, तुमने कोई बात लिखी है, उस बात के समर्थन में आप अगर कोई तर्क देते हैं कि हाँ ये बात ऐसी हुई है, कारण क्या है, अगर आपने आप ने कोई बात कही है या आपने कोई बात लिखी है, उसके समर्थन में, सपोर्ट में अगर आप कोई तर्क देते हैं, इससे का लोग उस पर विश्वास करेंगे। यह भी एक तार्किक लेखन ही होता है। वैज्ञानिक सोच समझ विकसित करना तर्क का आवश्यकता होती है। यानी जैसे मान लीजिए आपने कोई बात कही, कोई घटना घटी है, उस घटना के पीछे आप तर्क देते हैं तो क्या हो जाएगा, यह तार्किक लेखन की श्रेणी में आती है। अपने कथन की लिए अगर आप तर्क दें, या भी तार्किक लेखन ही होता है। आपने कोई चीज बोली है, आपने कोई चीज कही है, ठीक है, आपने कोई कथन बोला, कथन मीन्स आपने कोई चीज कोट की है, नहीं आपने कोई सेंटेंस बोला है, ठीक है, उसके समर्थन में आप तर्क दे रहे हैं, यानी आप तार्किक लेखन है, आपको तर्क देना पड़ेगा। भाई पहले तो तर्क नहीं देना पड़ता था पुराने समय में, ठीक है, धार्मिक चीजों में जिसमें जादुई कहानी लिखी उसमें कौन सा तर्क है, कोई तर्क नहीं है। लेकिन आज का जो समय है वैज्ञानिकता का समय है, यानी आप कोई चीज बोलोगे तो हर बोला झूठ बोल रहे हो, सब कोई बोल देगा, तो आपको हर चीज प्रूव करनी पड़ेगी, आपका हर चीज को तर्क देना पड़ेगा, आपको वैज्ञानिकता के साथ बताना पड़ेगा कि हाँ फलानी घटना ऐसे हुई थी, वह घटना क्यों घटी है। ये तार्किक लेखन की श्रेणी में आ जाएगा, यानी अपने कथन के समर्थन में तर्क देना पड़ेगा, ठीक है। इस प्रकार से जैसे अगला क्या है कि तार्किक लेखन करते समय उदाहरण का बड़ा महत्व है, यानी आप एग्जाम्पल भी बहुत सारे दे सकते हैं। देखिएगा कथन का, कथन को उदाहरण के माध्यम से पुष्ट किया जा सकता है। जैसे मान लो मैंने कोई बात कही है तो मैं इसका एग्जाम्पल देता हूं, तो इसका मतलब क्या है, या भी एक, यानी तार्किक लेखन करते समय उदाहरणों का भी बड़ा महत्व है। यानी तार्किक लेखन को स्पष्ट करने के लिए अगर किसी लेख में अगर कोई चीज लिखी गई, अगर उसमें उदाहरण दिए जाते हैं, एग्जाम्पल दिए जाते हैं, या भी एक तार्किक लेखन में आ जाएगा। उदाहरणों का बड़ा महत्व है तार्किक लेखन में। तार्किक लेखन में उदाहरणों के प्रयोग से कथन को प्रामाणिकता दिखाई देता है। बातों को तर्क के द्वारा पुष्ट करना तार्किक लेखन का आसान तरीका है। जैसे मान लो आपने कोई बात बोली है, ठीक है, उसके लिए आप उदाहरण दे दो, क्या दोगे, उदाहरण दे दीजिए, तो इससे क्या होगा, आपका जो लेखन होगा बिल्कुल तार्किक लेखन होगा, आसान हो जाएगा। उदाहरणों की अधिकता, इतना बहुत ज्यादा उदाहरण भी नहीं देने चाहिए, करें इतना भी उदाहरण ना दे दो कि पता ही नहीं चले आप क्या कह रहे थे। उदाहरणों का प्रयोग बिल्कुल संतुलित होना चाहिए, जितनी संदर्भ की मांग हो। यानी कहने का मतलब है कि अगर आपने कोई बात बोली है और अपनी बात को सच साबित करने के लिए, अपनी बात को आप तार्किक बताने के, तार्किक के लिए भाई लोग उसमें विश्वास करें, इसके लिए आप बहुत सारे एग्जाम्पल दे रहे हैं, तो एग्जाम्पल देना बहुत जरूरी, उदाहरण दीजिए, लेकिन इतना भी उदाहरण ना दो कि बात पता ही नहीं चले आप बात क्या कह रहे थे, ठीक है। बहुत ज्यादा अगर उदाहरण देंगे तो बात क्या होगी, बोझिल और जटिल हो जाएगा। उदाहरण हमेशा सटीक होना चाहिए। जो उदाहरण हमें कथन के संदर्भ में प्रयोग करें, ऐसा आभास होना चाहिए कि वह कथन को एक परिप्रेक्ष्य को देते हैं। तो कहने का मतलब तार्किक लेखन करते समय हमें उदाहरण का भी दे सकते हैं। अगर आप कोई बात कहते हैं या आप कोई चीज कहते हैं, अगर आप उसमें एग्जाम्पल्स देते हैं, उदाहरण देते हैं, तो यह भी एक तार्किक लेखन की श्रेणी में ही क्या है, आता है। अगर आप ऐसे लिखते हैं तो वह भी आपका क्या होगा, यह एक तार्किक लेखन ही होगा, ठीक है। यानी तार्किक लेखन की प्रक्रिया में उदाहरणों का महत्व है। आप कोई बात बोले, उस कथन में आप तर्क दीजिए, आपने कोई बात कही है उसका कारण दीजिए, क्या कारण था ये घटना घटी, ठीक है, या अगर आप तार्किक लेखन करते हैं, सबसे पहले विषय का चुनाव करें, फिर उस विषय के समर्थन में आप तर्क दें, या उसमें कोई कारण क्या है उसको, या फिर उस अपने कथन के समर्थन में कोई तर्क दें, उसमें उदाहरण दें। इस प्रकार से क्या होता है, तार्किक लेखन किया जाता है। तार्किक लेखन क्या होता है कि जैसे आपने कुछ लिखा है, उसमें उदाहरण दे रहे हैं, एग्जाम्पल दे रहे हैं, क्यों घट, ये घटना क्यों हुई, क्यों घटी है, इसका कारण क्या है। इस प्रकार से अगर कोई लेखन करता है तो यही तार्किक लेखन है। पहले ऐसा कोई लेखन जिसमें जैसे दादी नानी की कहानियां हैं, उसमें कोई तर्क वितर्क तो होता नहीं, वो तार्किक लेखन बिल्कुल नहीं होता है। आज जिन जो भी चीजें लिखी जाती हैं, ज्यादातर चीजों में तार्किक होता, तार्किक होता है, उसमें एग्जाम्पल दिए जाते हैं। आपकी जो बुकें हैं, यूनिवर्सिटी की बुकें हैं, आप जो भी चीजें आज के समय में पढ़ रहे हैं, आज के समय तो हर चीज को तर्क दिया गया है कि हाँ चीज ऐसी हुई है, कैसे हुई। विज्ञान में सबसे ज्यादा तर्क होता है, विज्ञान ही सबसे ज्यादा तार्किक लेखन को क्या करता है, बढ़ावा देने का प्रयास करता है। किसके? विज्ञान। ठीक है, विज्ञान ही सबसे ज्यादा तर्कों को लेकर के आ रहा है। ठीक है, ये तार्किक लेखन है। तार्किक लेखन आपसे पूछ सकता है बीस नंबर में, तो आपको अलग अलग हेडिंग बना करके आप अच्छे से लिखेंगे। जैसे मान लो तार्किक लेखन में भाई उदाहरण का बड़ा महत्व, उदाहरण देते हैं तार्किक लेखन में। आपने कोई बात बोली उस कथन के समर्थन में कई तर्क देते हैं, दूसरा हो गया। तीसरा आप कह सकते हैं कि आपने तार्किक लेखन करते समय आप कारण बताते हैं, उस घटना का कारण बताओगे, ये भी तार्किक लेखन में। चौथा, अगर आपको तार्किक लेखन करना है, ठीक है, क्या बोला, चौथा क्या, अगर आपको तार्किक लेखन करना है तो उसके लिए आप क्या करते हैं, उस कथन, उस कथन के समर्थन में क्या करते हैं, आप तर्क देते हैं। इस प्रकार की चीजें अगर आप करते हैं तो क्या होगा, आपका यह तार्किक लेखन ही होगा। इस प्रकार से तार्किक लेखन वाला जो चैप्टर है, वैसे तो आपका जो चैप्टर है काफी छोटा चैप्टर है, ठीक है, बहुत बड़ा चैप्टर है नहीं, लेकिन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर एग्जाम में आ सकता है, इसको जरूर करके जाइएगा और इसको अच्छे से, क्योंकि तार्किक लेखन आएगा और दस या बीस नंबर में आएगा। क्या बोल रहा हूँ, दस या बीस नंबर में आएगा और ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको पूरा जरूर पढ़िएगा। और इस वीडियो समझ में आ गई तो इसको दोबारा देख लेंगे तो आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तार्किक लेखन क्या होता है, तार्किक लेखन से तात्पर्य क्या है, तार्किक लेखन की प्रक्रिया बताइए। इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे ज्यादातर पूछे जाते हैं, ठीक है।